आज हम लोग बात करेंगे कि कैसे अलग अलग तरीके के आप लोगों के ऑराज होते हैं और आपका ऑरा किस लेवल का है। A B C D Z या जेड माइनस देखो, बहुत सारे ऑरा हैं, बहुत सारे टाइप ऑफ़ ऑरा है। ए का मतलब सबसे मज़बूत जेड का मतलब वीक है और माइनस जेड यानी कि जेड माइनस में कहा जाता है कि बहुत ही बेकार आपका ऑरा है, यानी कि बिल्डअप नहीं है। इसके बारे में हम बात करेंगे आज तो शुरू करते हैं इस प्यारी सी वीडियो को। Jai mata di आप सभी को, मेरा नाम है उदित और मेरे चैनल में Maa Adishakti meditation kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। देखो Aura के बारे में मैंने पहले भी बहुत सारी बातें की है, बहुत कुछ आपको समझाया है, लेकिन Aura के लेवल्स के बारे में हमने कभी डिस्कस नहीं किया, क्योंकि मैं चाहता था कि पहले मेरी ऑडियंस जो भी है, मेरी फैमिली जो है, वो थोड़े थोड़े चीजों को धीरे धीरे करके कैचअप करे। बहुत सारी बुक्स पब्लिश हुई है बहुत बड़े बड़े ऑथर्स को लेकर, इंटरनेशनली भी लोगों ने पब्लिश की है, एज एन एक फॉरेन इंसान ने भी आ, लिखा है इस बुक को, विलियम्स ने, एंड इंडियन के काफी सारे लोगों ने भी, इंडियन ऑथर्स ने भी, इंडियन पब्लिशर ने भी बुक्स पब्लिश की है। लेकिन आज हम दोनों के क्राइटेरियाज को अच्छे से समझेंगे और बात करेंगे Aura के बारे में। देखो, जो Aura होता है आप सभी को पता है, बेसिक बातें आप जानते हैं, या आभा मंडल है आपका जो आपको सुरक्षित रखता है। आपका एक पर्सनल कमरा है जिस कमरे में आपके परमिशन के बिना चीजें नहीं आ सकती, नेगेटिव तो नहीं, बिल्कुल नहीं, ठीक है। अब देखो अलग अलग level है। ए को हम कहते हैं एकदम सुपर, जेड को हम कहते हैं वीक, जेड माइनस का मतलब होता है एकदम बेकार। जिस दिन जिस दिन मैंने अपने जर्नी को शुरू किया था ना, मैं कहीं ना कहीं जेड माइनस पे था। जो लोग भी सेक्सुअली बहुत ज्यादा इन्वॉल्व होते हैं, अनमेरिड होने के बाद भी ब्रह्मचर्य का पालन नहीं करते हैं, जनरली उनका Aura माइनस जेड माइनस हो जाता है। क्यों? क्योंकि उनकी बॉडी की एनर्जी एकदम लो हो जाती है। लो होने की वजह से Aura नहीं है, आप मेडिटेशन नहीं करते हो और ऊपर से ब्रह्मचर्य बहुत ज्यादा फ्रिक्वेंट तोड़ते हो, काम वासना है, क्रोध है, ये सारी चीजें आपके अंदर है, आप जेड माइनस कैटेगरी में आ जाते हो। जेड माइनस का मतलब है नेगेटिविटी के लिए आप बहुत इजीली, एक बहुत इजी शिकार है। तो इन चीजों से बचने के लिए आपको जेड से अपने आप को एटलीस्ट डी या सी पर तो अपग्रेड करना पड़ेगा, है ना। अब देखो, मैं बात करूं, लगभग अगर आप जेड माइनस पर हो और एक महीने तक मेडिटेशन करते हो विद ब्रह्मचर्य, तो कहीं ना कहीं आप जेड पर आ जाते हो। जेड का एंगल होता है कहीं ना कहीं कि भाई ठीक है, आपका Aura ठीक ठाक है, अब आप किस Aura पर हैं? जो आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, आप अभी किस Aura पर हैं, आप कैसे पता लगाएँगे? देखो, सबसे पहले ना मैं आपको एक बात बताऊं, काफी लोगों के मन में एक क्वेश्चन आता है कि भाई हम ये साधना करें, ये साधना करें, ये मंत्रा करें, ये मंत्रा करें। कुछ ऐसे मंत्रा होते हैं जो Z माइनस को, Z को, इवन D को भी अलाउड नहीं होते हैं करना। या कुछ ऐसी पर्टिकुलर साधनाएं हैं, ऐसी मेडिटेशन है, ऐसी कुछ थेरेपीज है, जैसे फायर थेरेपी है, मेरे क्लास में जो लोग जुड़े हैं उन्होंने करी है। Z माइनस, Z और D, ये तीन कैटेगरी के Aura के लोग इसको नहीं कर सकते हैं।
कुछ ऐसे मंत्र है जैसे दस महाविद्याओं के मंत्र है, माँ बगलामुखी, माँ तारा, माँ छिन्नमस्ता, है ना? माता चिंतपूर्णी भी कहा जाता है जिनको, और जैसे कि आ गए माँ काली, है ना? तो ये सारे जो माँ है, माँ भैरवी, इन माताओं के, इवन मैं कहूँगा नवदुर्गा का भी इनिशियली जेड माइनस पे जेड पर अवॉइड करना चाहिए आपको, साधना करना। इनिशियली आप लोग ओम नमः शिवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, कृष्ण भगवान का जाप और कोई भी एक नॉर्मल सा वैदिक मंत्र शुरू कर सकते हो अपना और बिल्डअप करने के लिए। फिर जाके आप दस महाविद्याओं को दस महाविद्याओं के अगर आपकी इष्ट हैं, आप जपना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं उनकी meditation, है ना, उनका ध्यान कर सकते हैं। इनिशियली आपको अवॉइड करना चाहिए because आप याद तो माँ को कर रहे हैं, लेकिन आपके आसपास वाले जो नेगेटिव एनर्जी है कहीं ना कहीं वो भी आपके पास आना चाहती है, तो गलती से वो अगर आपके पास आ जाती है तो आपको प्रॉब्लम होती है। जेड माइनस कैटेगरी में वो लोग हैं जो बिना ब्रह्मचर्य ब्रह्मचर्य बहुत ज्यादा फ्रिक्वेंट तोड़ते हैं, जिनको मास्टरबेशन की बहुत ज्यादा आदत है, meditation ज्यादा नहीं करते हैं और ज्यादा ना ही योगा करते हैं, ना meditation करते हैं, ना ध्यान करते हैं, कुछ भी नहीं करते हैं, नॉर्मल लाइफ जी रहे हैं, मास्टरबेशन की बहुत ज्यादा हैबिट है, आपकी Aura की कैटेगरी है जेड माइनस। शुरुआती तौर पर आप सिर्फ और सिर्फ ओम नमः शिवाय का जाप कर सकते हैं। आगे आए जेड कैटेगरी को, यानी कि जेड माइनस कैटेगरी से 15-20 दिन तक अगर आप meditation करते हैं विद ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए, तो कहीं ना कहीं आप जेड की कैटेगरी में आ जाएंगे। अब सपोज आप जेड की कैटेगरी में आ गए हो, I am happy, आप जेड पे आ गए। जेड पे आने के बाद हल्की हल्की जो आपकी बॉडी है, जब आप जेड से पहुंचेंगे डी पर तो हल्की हल्की आगे पीछे होने लगती है meditation करते वक्त, तो आपका डी तक और आ जाता है। पता है सी कैटेगरी, मैं बताऊं तो डी और सी और अच्छा होता है, ऐसा नहीं कहेंगे डी और सी एकदम weak Aura है। मेरे साथ कितने लोग जुड़े हैं, बहुत टाइम से meditation कर रहे हैं, बट उनका Aura भी डी level पर या सी level पर है। क्योंकि भाई अगर हम आप एकदम से आप ए पर हो जाओगे तो ए पर वो भी तो इंसान है जो कितने सालों से तपस्या कर रहा है, कितने सालों से meditation कर रहा है, राइट। तो ऐसा नहीं है आप डायरेक्टली ए पर पहुंचोगे, ए पर पहुंचने पे आपको टाइम लगेगा क्योंकि 12 लेयर्स होती हैं, 12 लेयर्स के बाद भी वॉल्स बनती हैं 24, बहुत कुछ है अभी जानने को उस लेवल्स के बारे में। लेकिन बेसिक मैं चाहता था कि आपको इंट्रोड्यूस करूं उस लेवल के बारे में। आगे जाके तो हम बात करेंगे ही करेंगे इसके ऊपर कि भाई आपका कौन सा level है, आपका क्या ए कैटेगरी है, क्या बी कैटेगरी है, क्या सी कैटेगरी है। अगर आपको जाप करते वक्त गूज बम्प्स आते हैं, बॉडी में वाइब्रेशन होती है, कहीं ना कहीं आप सी level तक पहुंच चुके हैं। सी से ऊपर की बात फिर बहुत लंबी हो जाती है, है ना, बहुत कुछ आ जाता है। ए level पे तो आप अपनी बॉडी को छोड़ के जा सकते हैं, है ना, तो बहुत कुछ है। Will discuss कि आप किस level पर अभी हैं। पता है सोल के भी लेवल्स होते हैं, अभी तो हम Aura की बात कर रहे हैं ना, क्योंकि Aura भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, Aura के बारे में जानना बहुत जरूरी है, है ना। Aura के बारे में मैं इसलिए ज्यादा बताता हूँ, किसी ने मेरे से पूछा है, Aura के बारे में मैं इसलिए ही ज्यादा बताता हूँ ताकि आप लोग अपना Aura बिल्डअप करें और सुरक्षित रहें, क्योंकि अगर आप सुरक्षित नहीं हैं तो कोई सुरक्षित नहीं है, है ना।
आप सुरक्षा खुद की खुद करनी पड़ती है। आपका ऑरा आपकी खुद की पर्सनल बॉडीगार्ड है, पर्सनल पुलिस है, इस बात का आप ध्यान रखिए। तो ये हो गई कुछ ऑरा की कैटेगरी की बातें जो कि आपको समझनी बहुत जरूरी है कि आपका ऑरा कौन सा है। मेरे साथ बहुत लोग जुड़े हैं, मैं माइनस जेड से उनको सी तक लेके गया हूँ, डी तक लेकर गया हूँ, लेवल तक, एक बी तक भी लेकर गया हूँ। काफी लोगों की दृष्टि भी खुली है। जो जैसा जिनका गोल है वहां तक वो पहुंचते हैं। मेरी मेडिटेशन क्लासेस हैं, हम लोगों ने भी फायर थेरेपी सीखी है, वाटर थेरेपी सीखी है, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हम सीखते हैं, कुछ मंत्र हम सीखते हैं, ध्यान की टेक्निक्स हम सीखते हैं, बॉडी को कैसे कंट्रोल करना है हम सीखते हैं, बॉडी के एलिमेंट्स को कैसे कंट्रोल करना है हम सीखते हैं। बहुत सारी चीजें हैं, रेकी, हीलिंग, मतलब बहुत कुछ हमें सीखना पड़ता है, बहुत कुछ हमें देखना पड़ता है। एंड आप में से काफी लोग ऐसे हैं जिन लोगों ने ऑरा स्कैनिंग भी करवाई है। ऑरा स्कैनिंग में नेगेटिविटी भी कैचअप हुई है, घर की प्रॉब्लम्स भी कैचअप हुई है और पॉजिटिविटी कैचअप हुई है। अभी जैसे कि मैंने एक स्कैनिंग की जिसमें मैंने उन्हें, उन्होंने मेरे से पूछा था कि मेरे साथ कौन सी एनर्जी है, मैंने बताया आपके साथ हनुमान जी की एनर्जी है। उन्होंने पूछा कि हनुमान जी की कौन सी एनर्जी है, तो मैंने उन्हें बताया कि हनुमान जी का खड़ा हुआ आशीर्वाद देता हुआ स्वरूप है, जिन्होंने गदा जो है अपने कंधे पर रखा हुआ है। तो उन्होंने बोला यस, मेरे मंदिर में जो पोस्टर है वो भी ऐसा है। तो जिस पोस्टर को इमेजिन करके आप अपने इष्ट की पूजा करते हैं, कहीं ना कहीं आपके पास भी वैसे ही भगवान उसी स्वरूप में दिखते हैं। किसी के पंचमुखी दिखते हैं तो किसी के सफेद कलर के कपड़े पहने हुए, है ना, सफेद बालों के साथ हनुमान जी, सिंदूरी हनुमान जी, बहुत सारे अलग अलग हैं, अलग अलग माँ है, अलग अलग हमारे एनर्जीज होती हैं, अलग अलग तत्व होते हैं। हर चीजों को आइडेंटिफाई किया जा सकता है, हर चीजों को देखा जा सकता है। तो कुछ इस प्रकार लोग ऑरा स्कैनिंग करवाते हैं, अपने ऑरा के लेवल जानते हैं कि भाई कितनी लेयर्स बन गई हैं, कौन सा कलर है ऑरा का। आप भी जानना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप मैसेज कर सकते हैं मेरे दिए गए नंबर पर और सीख सकते हैं बहुत सारी अलग अलग चीजें मेडिटेशन के बारे में। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Jai mata di आप सभी को, जय श्री राम।